मुख्यमंत्री और साथी साथ उनकी सोच और उनके क्रियानमन, सोच के क्रियानमन के कारड़, आज उत्तर प्रदेश, इस प्रकार का प्रदेश बन दिया है, कि देश के सारे प्रदेश उसका अनुकरण करना चाहते हैं, आजर्श प्रदेश बनाने का से आरड़ ये मुख्य मंद्री के और आज देशें ही नहीं तो विदेशों में भी उत्तर प्रदेश के माडल की चर्चा होती है इस सोच की इस कारगुजारी की और आज उनका हमको मारुदर्शन प्राक्त होगा वह हमको मुख्यती जिके राते मिले हैं ये हम समयों का सबसे बड़ा सोबाग्य है मैं उनका साबिक करता हूँ अभी अंदन करता हूँ अबर सुद्ये सवाहन जी अच्पदी सहकारी ग्राम विकाज देंके प्रदन देशक सेटेशिंग जी आज के इस रियादिसी सामा में निकाए कि इस बैठक में पस्कित है उत्रब्रदेश सहकारी ग्रास बैंक से जुड़े बेस भी मेरी सर्गाँ मैं सबसे पहले उत्रब्रदेश के इस सहकारी ग्राम विकाज देंक की 22 सामा में निकाए कि इस बैठक में तुने के इस सभी नो मिर्वाचित प्रवंद कमिटी से शुड़े पदा दिकारी और उनकी प्रतमिधियों का यह दो से मैं बढ़ाई देता हूँ बैंग ने जो एक नई अत्रा प्रारंड की है ऐसा करता कि छेतर में एक सुख़द अन्भूती कराता है इसके लिए मैं आप सब के भुटेप में सुख़दा में इस अब्रूती करता हूँ आप में से बहुत सारे सबस से इसे होंगे जो पहली बार बैंकी निदेशक की रूप में चेहनित हो करके इस बिकास रात्रा के साथ सहभागी बने भूंगे बेकिक जीएन में आप अपने घर में अपनी खरिवार में पिकास की स्प्रक्रिया कर पात रहे होंगे लेकिन अब एक सहकारिता के अभ्यान के साथ जोड़ करके समाज निर्मान राष्ट में गर्मान की से प्रवर्तमान अभ्यान में इस सहकारिक रामविकास बैंकी प्रवंद कारिकानी के साथ जोड़ करके आप उसका हिस्सा बंड़े हैं आप सब के लिए एक सुकप अंगोती वाला च्छन है सहकार का अंगोलन विशुद रूप से एक लोगतांत्रिक ब्यवस्ता पर जुड़ावा अभ्यान है और इसलिए हमरी सरकार ने इन ने दिया कि जित्ती भी सहकारी संस्थाएं हैं उनका आधार ही और उनकी मजगूती और उनका आधार ही उनकी लोगतांत्रिक परणादी है उनकी नियमित कारे परदती में भी यह दोवस्ता चलखनी चाहिए और आध मुझे प्रसंता है कि यह सहकारी संस्थाएं नकेवर लोगतांत्रिक परदती से पारे कर पारे हैं बनकी उतनी ही स्वतंत्र और श्वायत्त हो करके अपनी जम्यदारियों का निरुवान ही करने में लगी हुई है मुझे याद है जब अमारी सरकाराई थी इस समय सहकारता की स्थिदी बहुत अच्छी नहीं थी और ये मैं देश के अंदर कुछ बहुत सारे राज्यों को देखता हूँ जहां पर सहकारता अंदोननी वहां के किसानों वहां के सामाने नागरिकों की जिवन में बहुत बड़ा परवर्दन किया है खासतोर पर ग्रामिन अपर रिवस्ता को मजबूती प्रदान करने में या एनसेनी सेक्टर में सहकारता अंदोननी के बहुत बड़ी घुमिका है याना केवल उस तक्टे को मजबूती प्रदान कर सकता है बलकि उसके मादन से रोजगार की सर्जन और फ्रावलंडन का एक नया मार्द भी प्रसेस्ट कर सकता है लेकिन जहां उत्तर भारत में इस बाद की और ध्यान करते दे थे तो यहां पर सेकर्टा अंदनन ऐसे लगता था जैसे चंद मुठी हर लोगों ने इसे अपनी गरत में लेकर के सेकर्टा अंदनन के साथ एक माफिया सब्द जुड़ गया था आज उससे उलहर करके रिसुद्ध लोगतांत्री प्रद्द्धी के साथ जुड़ करके उसकी स्वदंद्र और स्वाइब कार्य प्रद्धी को आगे रहाने का जो एक प्रियास सेकर्टा लिवाद में किया है यहां आज की आउस्थिक्ता है और इसे गुरंतर का प्रद्धान करने में तब मदद मिलेगी जब आप लोगत अपनी कार्य प्रद्धी के माद़न से इस बैंक की कार्य प्रद्धी में ब्यातर प्रद्धा नहाँ करके अपने आपको और अपने लिवाचल को साबित करेंगे वे एक चुमाती हो भी आप सब के सामने क्योंकि मैं अपसब देखता हूँ कि इस प्रकार की संस्थाओं में एक समय के बाद जब लोग अपना और प्राय का भेध्वाब करने लगते हैं कारे की निश्टक्स्ता जब प्रवाइड होने लगती है अना अवस्यथ हस्तक सेथ होने लगता है और इस प्रकार की संस्थाओं सेका भी समाती हो या बैफ जब हम छंता से ज्यादा लोगों की भर्यक्य अपने स्व्यन के स्वार्थों के लिए करने लगते हैं। अपने स्वेन के परिवार के लोगों की इसमें विस्पैट करने लगते हैं तो नकेवल वा संस्था मरती है विलकि सेकारिका आंदोलन भी दम तोलने लगता है उसके माध्यम सें समाज की और ग्रामिल अर्थ हुजास्ता की अपनी इच्छती करते हैं इस सामाने निकार की जे बैठक है आपकी जे बैठक इन सबी मुद्दों को लेकर के आगे बढ़नी काई पाउसर आपको ख़ड़न कर रहा है हमारी जिम्वारी नम्ती है कि टीम इस बात को लेकर के है कि हम लोग शाम्ही करूप से विस्व के सहितारिता की भावना के साथ टीम गर्थ के माध्यम से प्रदेश के अंदर एक बार फिर से सहितारिता के आंदूलन में एक नहीं जान फोकने का कारे करें मेरा विस्वास है कि जहां पर टीम वर्थ होगा उसके बहत्तर परणाम भी उसी रूप में सामने आएंगे दस लोग होंगे दस लोगों की अलग लग राए होगी लेकिन संस्का के हित में किसानों के हित में और प्रदेश के हित में क्या है हमें अंततार निसकर सो नहीं तक लेकर के जाना है और जो भी प्रदेश के हित में होगा वही हमें लागू करना होगा अजर हम इस संकन के साथ चल पड़ेंगे वोई कारण नहीं या बैंक जोग तक किसानों के लिए